Today we are going to say introductions of logarithm. इसमें क्या क्या चीज़ देखते हैं, लेट्स ट्राई। क्या दिया गया है, एक्स स्क्वायर माइनस फोर, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, x equal to plus minus two. एक चीज़ तो यह हो गया। दूसरा चीज़ क्या होगा, x square equal to five, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, x बराबर प्लस माइनस रूट फाइव, एक यह हो गया। अब इसी फॉर्म में हम यूज करते हैं in general, in general G E N E R A L, in general जैसे दिया गया a x equal to b, तो यहाँ पर x अगर निकालना है तो लॉग हो जाएगा b, यहाँ से हो जाएगा बेस a, ये इस फॉर्म में कन्वर्ट होता है। अब यहाँ पर जैसे दिया गया है टेन पे पावर थ्री, तो इसको क्या लिख सकते हैं, वन थाउजेंड लिख सकते हैं। तो थ्री इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, लॉग थाउजेंड बाय टेन। समझ में आ रहा है। तो आगे क्या जैसे दिया गया है टू पे power x equal to five दिया गया है, तो x इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, लॉग फाइव बाय टू। इसको रीड कैसे करते हैं, रीड एज, रीड एज कैसे रीड करते हैं, लॉग ऑफ फाइव बेस क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। अब दूसरा चीज क्या दिया गया है, log of number, the log of the number n is to be base a, क्या होना चाहिए, base a is the exponent indicates the power to the which the base a must be raised to obtain the number n. This number is designed by log n base a. अब इसको जो है कैसे हम लिखते हैं वो चीज देखते हैं। क्या दिया गया है, log n a equal to हम क्या लेंगे, x ले लिए, तो a x इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, n लिख सकते हैं। अब a जो होगा वो बड़ा होगा किससे, जीरो से। A जो होगा नॉट इक्वल टू जीरो होगा, और क्या होगा, n जो होगा वो ग्रेटर देन इक्वल टू क्या होगा, जीरो होगा। तो अब हम आगे क्या देखेंगे कि this is known as fundamental logarithmic identity. अब फंडामेंटल लॉगरिथमिक आइडेंटिटी क्या होता है, this is known as, known as funda the fundamental F U N D A M E N T L, fundamental identity, I D E N T I T Y, identity. अब फंडामेंटल आइडेंटिटीज के बारे में देखते हैं, कौन सा किसका आइडेंटिटी, तो लॉगरिथमिक, logarithmic, ठीक है, लॉगरिथमिक। अब यहाँ से जैसे दिया गया है क्या, लॉग दिया गया है ए, लॉग जो है one base one base a equal to क्या हो जाएगा zero, log of a base a equal to क्या हो जाएगा one, and log of a base one by a equal to क्या हो जाएगा माइनस वन। ए इसमें क्या होगा, ग्रेटर देन होगा जीरो और a not equal to one होगा, यह चीज होगा। दूसरा चीज में क्या होगा, a greater than zero, a not equal to zero, यह सेम चीज होगा। एंड तीसरा चीज में क्या हो जाएगा, ए ग्रेटर देन जीरो और a not equal to zero, यह नॉट इक्वल टू जीरो ने वन होना चाहिए, सॉरी वन होगा, ठीक है। अब क्या दिया गया आगे, बेसिक प्रॉब्लम्स की बात करते हैं। कौन सा प्रॉब्लम, बेसिक प्रॉब्लम। तो बेसिक प्रॉब्लम हम जो है जाते हैं दूसरे पेज में, ठीक है, किस पेज में जाएंगे, दूसरे पेज में जाते हैं। बेसिक प्रॉब्लम में हम क्या देखेंगे, जैसे दिया गया find the value, find the value, value of the following, of the following. जैसे दिया गया क्या, लॉग एट और नीचे दिया गया है फोर, तो यहां पर हो जाएगा power on four where, where value of eight, value is eight. तो यहां से हो जाएगा फोर पे power x equal to eight लिख सकते हैं। तो यहाँ पर टू पे power two x equal to two पे पावर थ्री, तो टू पे power x equal to three, x equal to क्या हो जाएगा थ्री बाई टू। ये एक क्वेश्चन सॉल्व हो गया। उसी तरह से दूसरा क्वेश्चन जैसे दिया गया है लॉग दस सौ चौबीस बटे टू रूट टू, तो यहाँ से क्या हो जाएगा टू रूट टू पे पावर x इक्वल टू हम क्या लेंगे वन थाउजेंड ट्वेंटी फोर, तो यहाँ से क्या हो जाएगा टू पे power three by two x equal to two पे पावर टेन। अब यहाँ पर three by two x equal to ten, x equal to हो जाएगा कितना twenty by three, twenty by three A N S. और एक क्वेश्चन लेके देखते हैं, जैसे दिया गया है लॉग टू रूट थ्री और यहाँ log two minus root three base में दिया गया है, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो यहाँ से हो जाएगा टू माइनस रूट थ्री का x इक्वल टू हो जाएगा टू प्लस रूट थ्री, और यहाँ से क्या हो जाएगा ये वाला चीज़ आ जाएगा माइनस वन, और यहाँ पर x इक्वल टू क्या हो जाएगा माइनस वन। यह चीज़ याद रखना है, ठीक है। अब इस फॉर्म में हो गया। प्रॉपर्टीज ऑफ फंडामेंटल LOGARITHM की बात करते हैं, प्रॉपर्टी देख लेते हैं, P R O P E R T I S, properties of fundamental LOGARITHM, LOGARITHM। तो यहाँ पर प्रॉपर्टीज ऑफ फंडामेंटल LOGARITHM की बात करते हैं। तो यहाँ से क्या होगा, अब जैसे दिया गया है लॉग, क्या दिया गया है, लॉग x पे पावर n बाय ए दिया गया है। फर्स्ट जो है फंडामेंटल में हम ले सकते हैं ए में, तो इसको n जो है यहाँ बाहर आएगा और क्या हो जाएगा लॉग x ए, यह जो है फर्स्ट हो गया। फिर सेकेंड में हम क्या करेंगे, बी नंबर लेते हैं, बी नंबर हम लेते हैं, क्या लेंगे, लॉग x ए पर पावर m, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा one by m log x a. C में क्या लेंगे अब, ये जो है एम जो है नीचे से बाहर आ गया ऊपर, सी में हम ले लिए log x into y, x into y by a ले लिए, तो यहाँ से हो जाएगा log x ए प्लस हो जाएगा log y ए। फिर डी में ले लिए log x by y, x by y into a equal to हो जाएगा log x base a minus हो जाएगा log y base a। फिर हम क्या लेंगे आगे, ई नंबर की बात करते हैं, तो ई में लेते हैं log a base b equal to हम लिख सकते हैं one by log b base a, यह हो जाएगा। फिर हो जाएगा ई के बाद एफ में हम ले लेंगे log a by b equal to हम लिख सकते हैं log a by c by log b by c, ये लेंगे। फिर और ले सकते हैं जी नंबर में ए पे पावर log x और ए, ए पे पावर log x और ए, तो यहाँ से क्या होगा अब हम देखते हैं, तो ये इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा डायरेक्ट, इसको जो है इसको यहाँ पर ला देंगे, ये x आ जाएगा और log a by a, तो a by a कैंसिल होगा तो यहाँ पर हो जाएगा x हो जाएगा ये। और एक फॉर्मूला होगा h में a log b c equal to हम लगा सकते हैं log b यहाँ आ जाएगा ए सी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक्स।